जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका Vijaypath defence education YouTube channel पर। इस वीडियो में डिस्कस करेंगे 5 दिसंबर 2020 के मोस्ट इम्पोर्टेंट करंट अफेयर के क्वेश्चन, जो कि आपके आने वाले सभी एग्जामों के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। डेली हमारी करंट अफेयर की वीडियो आती है, उसको आप ज़रूर देखें, लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स में शेयर करें और Vijaypath Defence Education को सब्सक्राइब करें। सो चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारी वीडियो का, फॉर्च्यून इंडिया की रिपोर्ट के अनुसार भारत की शीर्ष 500 कंपनियों में से कौन सी कंपनी प्रथम स्थान पर पहुंच गई है? तो चार ऑप्शन है आपके सामने, Reliance Industries, Indian Oil Corporation, Bharatiya State Bank या फिर टाटा मोटर्स। तो इसका जो सही आंसर है वो है हमारा option A, Reliance Industries. Next question है, निम्न में से कौन सा भारतीय खिलाड़ी सबसे तेज़ 12,000 रन बने, बनाने वाला बल्लेबाज बन गया है? चार ऑप्शन है, अजिंक्य रहाणे, विराट कोहली, रविंद्र जडेजा या फिर हार्दिक पांड्या। तो ऐसा जो भारतीय खिलाड़ी है उसका नाम है विराट कोहली। आपको पता ही है अभी वर्तमान में जो है एट प्रेजेंट इंडिया ऑस्ट्रेलिया की जो है वो सीरीज़ चली है, तो उसमें विराट कोहली ने विराट कोहली के जो हैं वो 12,000 रन पूरे हो गए हैं। तो इसलिए विराट कोहली जो हैं वो भारतीय खिलाड़ी में से सबसे तेज़ 12,000 रन बनाने वाले बल्लेबाज बन गए हैं। नेक्स्ट वन है, विश्व दिव्यांग दिवस निम्न में से किस दिन मनाया जाता है? 10 मार्च, 12 अप्रैल, 20 जून, 3 दिसंबर को। तो विश्व दिव्यांग दिवस जो है ये मनाया जाता है 3 दिसंबर को। क्वेश्चन है और डेट जो है वो आपके क्वेश्चन हर किसी एग्जाम में देखने को ज़रूर मिलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश के पूर्व प्रधानमंत्री मीर जफरुल्लाह खान जमाली का 2 दिसंबर 2020 को 76 वर्ष की उम्र में निधन हो गया? तो किस देश के ये पूर्व प्रधानमंत्री थे? तो ये थे पाकिस्तान के। आपको वर्तमान में जो पाकिस्तान के प्रधानमंत्री है उनका नाम कमेंट बॉक्स में बताना है। नेक्स्ट वन है, स्पेन के टेनिस खिलाड़ी एनरिक लोपेज पर 2017 में मैच फिक्स करने के आरोप में कितने साल का प्रतिबंध लगा दिया था? तो स्पेन के जो खिलाड़ी हैं, टेनिस खिलाड़ी हैं एनरिक लोपेज, उन पर जो है वो 2017 में मैच को फिक्स करने के लिए 8 साल का प्रतिबंध लगा दिया है। तो 8 साल तक वो किसी भी मैच में हिस्सा नहीं ले सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल में ही किस राज्य सरकार ने 8वीं से 12वीं तक के छात्रों को ऑनलाइन पढ़ाई के लिए मुफ्त टैबलेट देने की घोषणा की है? तो कौन सी ऐसी सरकार है जो मुफ्त में ऑनलाइन पढ़ाई के लिए टैबलेट देगी? तो उस राज्य सरकार का नाम है हरियाणा सरकार। ऑनलाइन पढ़ाई की बात करते हैं तो हिमाचल सरकार की एक स्कीम है हर घर पाठशाला, तो ये हिमाचल की स्कीम है। आपको कमेंट में बताना है कि इंडिया की ऐसी कौन सी स्कीम है जो सेंट्रल गवर्नमेंट ने लॉन्च की है बच्चों के लिए, जहां से वो ऑनलाइन स्टडी कर सकते हैं। नेक्स्ट गन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व कंप्यूटर साक्षरता दिवस किस दिन मनाया जाता है? तो 2 दिसंबर को जो है वो विश्व कंप्यूटर साक्षरता दिवस मनाया जाता है। नेक्स्ट है, किस देश की सरकार ने घोषणा की है कि वे लोगों को मुफ्त में कोविड नाइन्टीन वैक्सीन की 3 करोड़ खुराक प्रदान करेगी? तो अभी भारत जो है वो ऐसा देश नहीं बना है जिसने अभी ऐसा कुछ नहीं बताया है कि कोविड नाइन्टीन की वैक्सीन जो है वो लोगों को फ्री में दी जाएगी या फिर उसका कुछ चार्ज रखा जाएगा। तो बांग्लादेश जो है वो इसका बिल्कुल सही है। बांग्लादेश ने घोषणा की है कि वो लोगों को मुफ्त में कोविड नाइन्टीन की वैक्सीन जो है वो देगी। तो इसका जो सही आंसर है वो है हमारा बांग्लादेश। और बांग्लादेश की राजधानी की बात करते हैं तो ढाका जो है वो इसकी राजधानी है। डेली हमारी करंट अफेयर की वीडियो आती है, उसको आप ज़रूर देखें। हमारा एचपी पुलिस का एडवांस बैच स्टार्ट हो चुका है, जल्दी से जल्दी जा आकर आप Vijaypath Defence Education में एचपी पुलिस का एडवांस बैच स्टार्ट कर सकते हैं। आप हमारे whatsapp Group के साथ भी जुड़ सकते हैं, जहां पर आपको free of cost study material provide करवा, करवाया जाता है। सो अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और Vijaypath Defence YouTube channel को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।